नार्वसक्त दोस्तों डिडिलेर के एक और एक्षिन वीडियो में आप सब स्वागत है I am aadop, तो आज जो वीडियो है वो वीडियो लेकर आया हूँ बहुत जबरस वीडियो है और यह मेरी दिल के करीब बहुत जाला वीडियो है इंसाइड वर्ल्ड बिगस्ट फिल्म सिटी हिद्राबाद तिलंगाना रामोजी फिल्म सिटी और वीडियो का लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन डॉक्स में है आप इनके चैनल पर जाएए इनको सपोर्ट करिए बहुत अच्छा कंटेंट बना रहे हैं और चुकि रामोजी फिल्म सिटी से मेरा पर्सनल रिलेशन है तीन साल मैं वहां पर रहा हूँ एटीवी में काम किया है मैंने महाँ पर तो यह अंदर से जो कुछ भी दिखाने वाली है वो सब मैं जानता हूँ वहां घूमाओ वहां हूँ रोज का हमारा वही गाम होता था काम करने के पादम घूमते ही दे दर उदर तो चलिए देखते हैं दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म सिटी जो भारत में है भारत के तिलंगाना में है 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 और मैं आपका परसनल कुछ एक्स्पीरियस बताऊंगा कि उसका अंदर मैंने तीन साल महां रहा हूँ चलिए देखते हैं भार और दिपका ने इन्ही स्टेर्स में आशिकी लड़ाई डिटी पिचर ने आहां रादे के सल्मान इसी जेल में कैद हुए इसे एक जगा में 200 फिल्म शूट होती हैं हर साथ 500 अलग-अलग लोकेशन में 6,000 लोगों की महनत से किसी भी टाइप का पोन चाहिए वो भी मिल जा यह एक जगा 2,000 एकर से भी जादा बड़ी है जिसमें दुनिया का सबसे बड़ क्रिकेट स्टेडियम 26 ताइम्स आचाहे दुनिया के पांच सबसे बड़े फिल्म स्टूडियो का साइज अड़ करो इसको डबल करो से भी जादा बड़ी है यह जगा I couldn't believe a place like this is in our India, so I went there. तो कॉमेंट में ना एक छोटा सा दिल जरूर छोड़ के जाना और विडियो एंड तक देखना क्योंकि लास्ट में है वो चीज जो रामुजी को सबसे स्पेशल बनाती है अरे यार इन सड़कों के देखके पुराने जमाना याद आगिया तो भाई लोगों वहाँ पर मैं 2003 से लेकर 2005 याचे पांच पांच एंड तक था मैं तो 2002 के सुरी 2003 के स्टाट से शायद मार्च में मैंने जॉइन किया था एटीवी 2003 में और एंड 2005 में मैंने छोग दिया था तो यह जो है इनका में गेट यह बाहर वाला आउटर गेट नहीं है एक आउटर गेट भी है इसके पहले यह फिल्म सिटी का में गेट है तो आउटर गेट से सबसे बाहर वाले आउटर गेट तो यहां से हम लोग रोज इसी रस्ते से गुजरते थे ऑफिस की बस होती थी और आगे चलके हमारा ओफिस है महाँ पर जो आपको सामने बिल्दिंग्स दिख रहे हैं आपको सामने दो बड़ी बड़ी बिल्दिंग्स देंगरी हैं वह हो बहुत बड़ी फिल्म सिटी है जो चाहिए वह आपको मिलेगा पुलिस स्टेशन रेलवे स्टेशन क्या कहते उसको एयरपूर्ट विदेशी लोकेशन्स विदेशी घर देशी लोकेशन्स गाहाओं गलियां सब कुछ मिलेगा एवरेटिंग आज इतनी बड़ी इतनी फैंसी दिखने वाली इंडियन फिल्म सिटी हमेशा से ऐसी नहीं दिखती थी पहले ये पूरी जगा एकदम बंजर जमीन थी तब सलंगाना के रामुजी राओ ने देखा एक सपना वो रामुजी राओ जो बिगेस तेलगू न्यूस्पेपर तो च सब्सक्राइब लेकर आए और एक तगड़ी मूवी बना के निकले बिना किसी पेड़ को काटे इंका बहुत सारे पेड़ों को लगा के बनी इंडिया में दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म सिटी पांसो से भी जादा स्पेशल सेटप्स औरड़ी रेड़ी हैं यहां जैसे साथ इंडियन सिटी का सेटप जहां पर पुष्पा रावंड के सीन्स शूट हुए थे भारत की कई आइकोनिक लोकेशन से यहां जैसे बॉम्बे का गेटवे ऑफ इंडिया पंजाब का गोल्डन टेंपल राजस्थान का हवा महल दिली का दिली गेट सब साथ में मिल एरप्लेम भी है यहां पर जहां पर भी जाओ बैठ जाओ तीन अलग अलग ताइप के जेल्स भी हैं और जेल के अंदर साथ में लोग भी मिल जाएंगे इन सारे सेटप्स की वज़े से यहां चालिस फिल्म्स एक साथ शूट हो सकती है रामो जी की सेगंड खासियत है यह अउतिस स्पेशियलाइज स्पेश्या इसेएट को तुम कहीं का भी दिखा सकते ओ बना सकते ओ बस इन रैंप्स को चेंज करके इन लांप्स की वाज़े से अभी यशा लग रहा है कि हम साओ इंडीयन किसी पूराने चाउथ इंडीट कर दो तो आढ़ेगा कि हम दुनिया पूरी स्रीट बनाई है, कॉलेज है, युनिवरसिटी का लुग देने के लिए लगेगा कि आप नौर्थ इंडिया में गूम रहे हो, तो इतनी प्लाइंड शिटी है और उसके एक एक इंच का इस्तेमाल किया गया है, जिससे आपको फील आए कि आप कहां पे हो प्रॉपर कैसा, आप पकड़ जो सकते हैं कि आप कहां पर हो जोएं कॉलेज के स्टूदें ऐसी स्ट्रीट में चलके इंखुसते हैं अपने कॉलेज में तो इसली जगा एक उनिवर्सिटी का फील दे सकती है यहां पर मस्त आशिकी के लिए स्ट्रीट बना रखी है जहां पर हीरो और हीरोईन साथ में चलके आशिकी लडाते थे अगर बात बनी तो साइड में ही एक फैमिली का गार्डर बना रखा है जहां पर हीरोईन अपने घरवालों के साथ चीज़ा आगे वडा सकते है पर अगर बात नहीं बनी तो साइड में ही एक वैली बना रखी है जहां से हीरो निपट सकता है यहां पिना अभी बत ãy courses फेशल सी पैसे तो सेे नॉर्मल श्रीत है क्रिठी है पर उससे मिठी टाल में ऐसे है अभी जशे वह जब डाल रहे हैं, भी जित्स मिठी टाल की सब्सक्राइबना नस्था वाइब भी मिल चाहिगी यहां कि इनोंने ये पूरी स्ट्रीट बना रखी है जाबनी स्टाइल में ये गेट्स, पोल्स, ब्रिज्ज एकदम सब जपानी वे में रखे वे आपे एक और विदेशी स्टाइल स्ट्रीट इनोंने बनाई है जहां पर सारे घर ना एकदम लंडन स्टाइल में है लाइट कलर्स में एकदम पिंग, येलो, ब्लू, परपल वो वाला जो भर है वहीं पर गोलमाल शूट हुई थी स्ट्राइल आपना बहुत सारे ऐसे ओल्ड पोस्टर्स मिलेंगे उच भी बन मा सकते हो रहा अभूजी के टालेंटेड सैट डिजाइनर्स से स्मार्टनेस का एक और एक्जाम्पल है यह यह बड़ा सा प्रॉप जो है इन टायर्स में लगा हुआ है ताकि यह कई पर भी कभी भी चला जाए जो अब भी डाइरेक्टर का मन करें तब वहां उसे लगा ले यह है माया वो जगह जहां पे सारे सेट अप्स और प्रॉप्स बनाए जाते हैं 500 से भी जादा महन्ती, कारिगर, स्कल्प्टर्स, डिजाइनर्स यहां पे काम करते हैं 10,000 से भी जादा ऑबजेक्स जैसे पिलर्स, मोल्स, वाल्स यहीं पे बनाई जाती हैं जो भी डिमांद हो डाइरेक्टर की यहीं पर पूरी होती है Thermacol, P.O.P., Wood, Tiles, अलग-अलग अबजेक्स यूज़ करके यह प्रॉप्स बनाए जाते हैं अलग-अलग मशीन्स में इन्हें डाला जाता है इन्हें बनाने के लिए और यह काम 24 आर्स तक चलता है ताकि टाइट डेडलाइंग में भी डाइरेक्टर को एकड़म क्वालिटी से क्वालिटी चीज मिले ताकि जो भी चीज़े हम लोग अपनी स्क्रीन में देखते है उसमें बारीक तबारीक डीटेल समने आए और यह सारे प्रॉप्स बन के जाते हैं प्रॉप्स शॉप में और यह है वो जगा जहां पे सारे प्रॉप्स रखे जाते हैं कोई भी टाइप के बरतन चाहिए हों मिल जाएंगे किसी भी टाइप का फोन चाहिए वो भी मिल जाएगा अचा एक इंडिन मूवी बनाने के लिए जतनी ज़रूरी है कारिगर और डाइरेक्टर्स उतने ही ज़रूरी है मूवी के गाने जिनके लिए चाहिए होते हैं बड़े सही गार्डन्स जो खोब भरे पड़े हैं रामो जी फिल्म सिटी में ग्रीन, beautiful gardens है यहां पर यह है लेक गार्डन यह रामो जी का सबसे बड़ा गार्डन है जही परना विट्या वालन का उलाला सॉंग डर्टी पिच्छर का भी शूट हुआ था यह गार्डन दिल्ली का मुगल गार्डन जैसा लगता है फ्रम आउटसाइड अंदर से लुक्स लाइक मैसूरू का ब्रिंदावन गार्डन कुछ गार्डन्स में बहुत से डांसर्स दिखेंगे और कुछ गार्डन्स में बहुत सारे अनिवल्स ना मोजी में ऐसे बहुत सारे empty pillar-less sets हैं जहाँ पर कुछ भी तुम रख सकते हो, ठीक है? ऐसे huge, empty, pillar-less halls जिसमें कुछ भी डाल के कुछ भी शूट कर सकते हो उपर ना ग्रिड्स लगी वी हैं जिसमें तुम कोई भी टाइप की lights या cameras लगा सकते हो इनी बड़े halls में reality shows और fashion shows भी shoot होते है और सिर्फ movies बनाने का ध्यान नहीं दिया इस जगाने movie बनाने वालो का भी ध्यान दिया है क्योंकि सब के लिए अलग-अलग type की रहने की जगाए हैं यहाँ पर चाहे वो fancy sitara हो, semi fancy sitara हो dormitory single rooms सब कुछ और सब में बहुत अरे वह सहारा यह जो यह तस्वीर में बोलता हूं अपने एटर भाई को लगाने के लिए full screen पे यह जो लिगा ना सहारा इस building में हम करीब 8 या 9 महीने रहे ते लगा था क्योंकि तब हमने नया नया सब्सक्राइब किया था और तब हमें office की तरफ से ही accommodation दी गई थी तो यहीं सहारा हमें मिलाता रहने के लिए और बड़ी अच्छे जगा थी या एक कमरे में सब क्याल लगने ल्गने लॉकर थे तो हम लोग बही छब मेन यंग थे और नहीं नौगर में आखेन जो लगना न यहां कीजा हकिती तो वह शिट कर दिये हूनों नहीं यहां पर लेकिन हमारे जमाने में कोई बात ही और रामीजी समानलम ले में बड़े precise हैं, वो अपने employees का खयाल बड़ा जबड़ा सा है नुकसान हो जाए भले, लेकिन employees को नुकसान नहीं होना चाहिए और इमानदारी बहुत है वहाँ पर, बहुत ज़्यादा इमानदारी है, इस मामले में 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 बसके कहानिया है बताने को इमानदारी की मा की इटीगी की, तो इस मामले में मैं रामो जी गारू को तो हूँगा कि वो एक तरसे अभिवावक रहे हमारे महाँ पर, हम लोग अपने घर से इतने दूर थे, और उनका इतना बड़ा एमपायर था, लेकिन हर तीन महीने पर, तीन महीने पर या छे महीने पर, शायद छे महीने पर या तीन महीने थे, एक क्वाटरली या शायद हाफ एरली मीटिंग होती थी, और उनमें हम लोगों को भी शामिल कराए ज़दर, कि हम बहुत उस समय हमारा लो लेवल के इंप्ल तो यह जो पीपल टू पीपल उनका कनेक्ट रहा है ना रामजी राओ का वो बहुत जबर्दस्तरा है और जो लोग एटीवे में काम कर चुके हैं या जो लोग उस वक्त रामजी राओ को जानते हैं अगर वो मेरा वीडियो देख रहे होंगे तो आप समझ गहे होंगे कि मैं क्यों ऐसी बाते कर रहे हूँ इम्पलोइज़ को यहदराबाद से अफेस लाने लेजाने के लिए फ्री बस सर्विस अपको कहीं आने आने के लिए है आप कहीं भी रहते हों बहां से आपको उफेस आना है आपको बस मिलेगी जैसे स्टेट बसेश चलती हैं वैसे उनकी बसेश चलती थी और टाइम की पाबंद अग्रम सवा बारा बज़े वो बस महाँ पर आएगी मतलब आएगी आप बारा बज़ कर सोलर मिनट पर आए वो बस जा चुकी होगी इतनी punctuality और इतनी सारी चीज़ें और facilities बहुत थी तो भले ही महाँ पर हमारी salary बहुत कम मिलती थी लेकिन हमें खर्च करने की जरुवत नहीं पड़ती थी खाना फ्री था आना जाना फ्री था घर बड़े सस्ते थे बड़े अच्छे थे तो आप सोची तो रामोजी राओ को मैं आलवेज मानता हूँ बहुत भगवान उनकी उम्र को और जादा बढ़ा है और अब तो शायद मुझे लगता है कि 90 आराउंड हो चुके होंगे तो मैं कहूंगा कि भगया जतनी जिन्दगी आप भगवान दे सकते हैं आप उन्हें दे क्योंकि उन्होंने जो काम किया ह अज़ बहुत बहुत आप की वाज़ आप की इसलिटीज भी रस्टरेंस तो है ही पूल्स सेंटर्स खेलने की जगा है अब कुछ है अब बहुत अब कुछ आप अज़ पार्ट्स द्रामोजी का जा पर सबसे फैंसी शूटिक हो ती है और वह होती है यह ज़िए ते पूरा हट जाता है और सिर्फ वह इंसान रहता है और फिर तुम आगे पीछे कुछ भी आई जाता है और तो जिन्हें बहुत जादा आइडिया नहीं है डाट्स वर्श्वल प्रोडक्शन की प्लेस का लिए हम बहुत जादा मैं नहीं जानता है लेकिन जो इसके लिए काम करते हैं को शायद मैं गलत नहीं बोल रहा हूं यह वर्श्वल प्रोडक्शन की जगा है और यहां पर करेक्टर जनेरेटर से आप कुछ भी लगा सकते हैं कुछ भी शूट कर सकते हैं बाद में उसको बैगराउंड रिपेस कर सकते हैं और आजकल तो इतने अच्छे सॉफ चीज़े बनाई गई है यह जो ब्लू स्क्रीन वाली चीज़े दिख रहे थी उसके लिए भी इतने साब ने कड़ियों सिक्या और तें बहां देखा कैसे बिखी रिवर्श एसे ही कई यूनीक फीचर्ज है इस रामोजे फिल्म सिटी में तब ही तो डेढ मिलियन लोग यह आते हैं अर साल ऐसी जगा जहां मूवी से बनती ही नहीं है सलिबरेट भी की जाती है कि हम बाड़तियों को मूवी से बहुत प्यार है कभी तो वीस्ट भी जादा लैंग्विजज में दो हजार से भी जादा फिल्म्स बनती है इंडिया में हर साल इसी प्यार और पागलपन को दर्शाती है ये एक जगा जो भारत के अनुक हे कल्चर का एक महपपून पार्ट है मेरा ना यूट्यूब पर एक एम है कि मैं भारत के हर एक डिस्ट्रिक्ट पर एक वीडियो बनाओं और उसका कल्चर आपके सामने लेके आओं तो कॉमें ना अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में एक खास बात जरूर लिखके जाना और सब्सक्राइब करना तो यूर मेट के के क्रिएट वाई कुशिशिशिशिए इनका चैनल है लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है आप जाएए इनका काम देखिए इनको सपोर्ट करिए बहुत अच्छा काम करी है और मैं support करता हूँ कि भाई आगे बढ़ें और बढ़ें और अच्छा गाम करें बहुत enjoy किया मैंने आपको इस वीडियो के जरीए आपने जो चीजे दिखाई हैं वो मेरे दिल के बहुत करीम है और आज से मैं 20-22 साल पहले मैं वहाँ पर था और वो यादे का एक ताजा हो गया कि भाई उनी सडकों पर हम जाते थे वहीं पर हम भी शूटिंग देखने चले जाते थे काम खतम किया चले गए लेकिन देखिए उन सबसे बड़ी बात है जो रामोजी राव ने वहाँ पर जो इको सिस्टमिक बनाया है वहा बनाया हम तो तो फूरी फैमिली को साल में एक बार हमारे आफिस के तरफ से हमें पूरी पासे मिलते थे और आप पूरी फिल्म सिटिग घुमा सकते जिसके लिए आप हजारो रुपए खर्च करते हैं आज के जमाने में कि अगर आज आज आपको जाकर रामोजी फिल्म होंगी क्योंकि वहां की जो policies थी वो बहुत जादा employee friendly policies थी बहुत जादा बहुत personal level पे वहां पे employees का ख्याल रखा जाता है personal level पे तो इसलिए कभी भी आप जो ETV में जिसने भी काम किया होगा रामजी राओ के साथ जिसनों ने काम किया होगा वो कभी भी जब बाहर आते हैं मैं इतने सालों बाद भी अगर मैं उनकी तारीफ कर रहा हूँ और उनके लिए भगवान से प्रातना कर रहा हूँ वो इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि वो उनके किये गए अच्छे काम है जिनका असर मेरी लाइफ पर मेरे करियर पर पड़ा और आज यहाँ पर हूँ तो हम लोग अक्सर महाँ पर घुमने निकल जाये करते थे और बड़े-बड़े सेट्स महाँ पर हम लो तो देखे हैं फिल्मों की शूटिंग होती हुँ देखे हैं आज आऑनके सबसे बड़े कशास बात यह है कि आप बस एक कागज पर अपनी स्क्रिप्ट लेकर जाये आपको अक्टरस चाहिए आपको बाकी चीज़े चाहिए आपको मेर्शिन रिच आया चाहिए यह, लोकिशन चाहिए अडिटिंग चाहिए sound चाहिए everything वहाँ पर available है आप बस अपने script लेकर जाएए अकेले जाएए और पूरी film output लेकर आईए एक साथ आपको बाहर निकलने के ज़वक्राइए इतनी सारी facilities वहाँ पर मौझूद है आप सोचे कितनी बड़ी बात है और मुझे लगता है कि अब तक तो रामजे फिल्म सिटी में हजारों फिल्मों के शूटिंग हो चुकी है बड़े से बड़ी फिल्मों छोटे से छोटी फिल्म हजारों फिल्मों के शूटिंग हो चुकी है वहाँ पर कितने हजारों को employment मिली हुई है जो मज़ूर हैं जो technicians हैं जो camera man है, video editors है, film editors जिने कहते हैं मैं तो साधारना भाषा में समझा रहा हूँ वहाँ पर बड़े से बड़े पढ़े लिके लोग है वहाँ पर music composing होती है वहाँ पर special effect के लिए जो आपने देखा ही काम होता है पुरा division है उनका अलग-अलग I think symphony है उनका audio division जहां पर डबिंग हो, music composition हो everything जो चाहिए आपको उससे मिलेगा audio से related camera वहाँ पर मुझे याद है कि उस वक्त वहाँ पर वैसे camera थे जो दुनिया में बहुत कम पाए जाते है 4-4 करोड, 3-3 करोड के camera थे उस टाइम पर मतलब आज से 20 साल पहले की बात कर रहा हूं और जो सिर्फ पूरे इंडिया में दो या तीनी camera थे उनमें से camera रामोजे फिल्स रखी नहीं थे camera के पूरी building है भाई साब अलग-अलग cameras रख्यों है सब सारी चिज़े है, equipments आप सोचें तो बड़ा मजाया इस वीडियो को देखकर और जिन लोगों ने अगर नहीं देखिये रामोजे फिल्स रिटी मैं आपसे घुजारिश करूँगा, आप लोग जाईए रामोजे फिल्स रिटी घूम कराईए आपको पता लगेगा कि मैं क्या कह रहा हूँ इसलिए और सबसे बड़ी बात Guinness Book of World Records में स्क्रिंशॉट लगा देता हूँ Guinness Book of World Records में हमारी रामोजी फिल्स रिटी का नाम है दुनिया के सबसे बड़ी फिल्स रिटी होने का रिकॉर्ड उसके नाम है पूरिया वर्ड में इतनी बड़ी फिल्म सिटी कहीं नहीं है तो गिनेस बुक अब वर्ड रिकॉर्ड बनान हो उसका और बड़ा प्राइड फील होता है कि हम उस जगह पर रहे हैं तीन साल रहे हैं उसका चप्पे से हम लोग घूमे हैं गुजरे हैं कमेंड कर क्या बता हैं जल्दे मिलता हूँ एक ओने गुरे के साथ नमस्कार जाए